है गाईस कैसे हैं आप तो आज में गई थी मार्किट फैब्रिक लेने तो यह वाला फैब्रिक मुझे बहुत पसंद आया है कोटन प्रिंटेड फैब्रिक है तो इसे में लिया है अपनी कूर्थी बनाने के लिए लेकिन जब मैं इस कूर्थी की कटिंग कर रही थी तो मेरे दिमाग में एक आइडिया आया कि हम इस कूर्थी की सिंपल इस्टिचिंग करेंगे तो यह हमारी कूर्थी सिंपली दीखेगी और इसी फैब्रिक के उपर हम कोई लेस वगेरा लगा कर अपनी कूर्थी को डिजाइन करें तो हमारी कूर्थी एक बहुती संदर और लेस लेहा यह रिखे तो यह थोड़ी पतली है और यह थोड़ी लैस है तो इनी दो लेसों के उसका हम एक सुंदर डिजाइन बनाएंगे मैं अपको इसकी सिलीव ऊपर डिजाशन बनाना बता रहे हूं बहुती कर दिजाइन हम बना रहे हमारी कूर्थी का करेंगे लेकिन अब हमने इसको ऐसे रखना है और एक पेर का मारजन दबाते हुए हमने यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है यह सिलाई हमारी लग चुकी है अब सिलाई वाले फेब्रिक को ऐसे मोड़ेंगे और यहाँ पर भी सिलाई लगा लेंगे और अब हम इसकी किनारी पर सिलाई लगाएंगे और अब इसको ऐसे नीचे की तरफ मोड़ेंगे और यहाँ पर बड़ा टाका करके सिलाई लगाएंगे क्योंकि मैं यहाँ पर सुईधागे से तुर्पाई करूंगी अगर आपको सिलाई रखनी है तो आप वो भी कर सकते हैं अब हमारे पास जो लेस है उसको हम नीचे की तरफ ऐसे रखेंगे और इसकी किनारी पर फिनिसिंग के साथ में सिलाई लगा लेंगे अब हमारे पास जो दूसरी लेस है इसको हम ऐसे रखेंगे और यहां पे लगवग हम आदा या पोना इंच का गेप रखेंगे और लेस को हम उल्टा रखेंगे जो हमारा डिजाइने वो उपर की तरप रहना चाहिए अगर नीचे की तरप करेंगे तो लुकिंग नहीं आएगी अब हम इस पे दोसरी सिलाई लगा रहे हैं यह देखें यह सिलाई मैंने थोड़ी उपर के लगाई है और यह हमारी सिम्पल सी सिल्यू एक बहुती सुंदर डिजाइनर लुक दे रही है आप देख सकते हो अगर हम इसको सिम्पली बनाते तो यह इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगती और हमने लेश से इसको थोड़ा सा डिजाइन किया है तो हमारी कितनी सुंदर लग रही है यह सिल्यू तो इस तरह से आप सिलाई करती समय थोड़ा सा लेश वगेरा से डिजाइन करेंगे तो आप अपनी سिंपल कूर्ती को एक बहुती सुन्दर और डिजाइनर कूर्ती बिना सकते हैं तो फ्रेंड्स आपको यह मेरे वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फेमली के साथ जरूर शेयर करें आपने भी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और साथ में बैल आइकन को प्रेस कर लिजे ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की नौटिकिसन मिलती रहे आज के लिए बस इतना ही थेंग्यों